नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS चैनल में स्वागत है। मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं। युवाओं ने किस तरह एकजुट होकर एक प्रमाण दिया है, किस तरह ये भुआरी मार्ग में चित्र बनाई गई है और इसे दर्शाया गया है। कहीं ना कहीं पानी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, झाड़ बचाओ, इस तरह की यहाँ पे मुहिम दिखाई गई है। और यहाँ पे जिस तरह चित्र बनाया गया है ये काफ़ी सुंदर और स्वच्छ दिख रहा है। यहाँ पे हजारों की संख्या में लोग हर रोज भुआरी मार्ग से आवागमन करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे चौबीसों घंटे गंदगी रहती थी। लेकिन युवाओं ने किसी नेता, किसी पॉलिटिकल पार्टी से सहयोग ना लेकर युवाओं ने चंदा निकाला है और इसके ऊपर काम किया है। आप देख सकते हैं किस तरह ये भुआरी मार्ग यहाँ पे चमाचम चमक रही है और ये भुआरी मार्ग में अलग-अलग तरह के दृश्य बनाए गए हैं और आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर ये दृश्य बनाया गया है। हम मौजूद है Mumbai के रमाबाई अंबेडकर नगर के पास। ये यहाँ युवा रहते हैं जिन्होंने ये दृश्य बनवाया है, काफ़ी प्रशंसा के लायक है। लोग यहाँ पे रोज आवागमन करते हैं और इस दृश्य को देखते हुए जा रहे हैं। पहली बात कि यहाँ पे जिस तरह स्वच्छता और सुंदरता दिख रही है, लोग अब जमीन पे गंदगी करने से भी एक बार सोचेंगे। कहीं ना कहीं युवाओं की ये जो पहल है इसकी काफ़ी प्रशंसा की जा रही है। और आइए हमारे साथ कुछ यहाँ के युवा हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं किस तरह उन्होंने ये ख्याल रहा अपने दिमाग में और इस तरह की जो पहल की है काफ़ी प्रशंसा लायक है। क्या कहना चाहेंगे आप लोगों ने जो पहली शुरुआत की है यहाँ पे स्वच्छता की और जिस तरह आप लोगों ने ये दृश्य बनाया है, क्यों और किस क्या सोच के आप लोगों ने बनाया है?
अ, पहले तो हमारा जो माता रमाई जो फेडरेशन है, यूथ फेडरेशन, तो इधर के जो यूथ है रमाबाई अंबेडकर नगर के, ये सब लोग संगठित होके ये फेडरेशन हम लोग ने चालू किया है। और ये जो आइडिया हमको आया है, ये जो हम लोग ने किया है इधर, इसमें बेस लाइन है डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का जो जयंती है 127, उसके माध्यम से हर कोई मतलब खुशी तो सबके मन में रहती है और वो जाहिर करने की मतलब हर एक की, अ, ये अलग रहती है। मतलब कोई डीजे लगा के करता है तो कोई घर में, अ, कुछ स्वीट बना के सेलिब्रेट करता है, तो ये ऐसा रहता है। तो हम लोगों ने ये टाइम सोचा कि हम लोग कुछ ऐसा करें कि जिससे आम पब्लिक को भी उसका फ़ायदा हो जाए। कि अभी आप लोग जो देख रहे हैं ये जो भुयार घर है उसको हम लोगों ने क्लीननेस पहले प्रायोरिटी दिया उसके लिए। और, अ, उसमें क्या है, इधर से जो सब लोग आते जाते हैं वो मतलब कौन सा भी आदमी हो वो अभी खुश है। मतलब पहले इधर बहुत मतलब, अ, स्वच्छता नहीं था, फिर इधर, अ, मतलब क-, आप आएंगे तो आपको नाक पे रुमाल लग के जाना पड़ता था, दुर्गंधी थी। तो हम लोगों ने फिर 15 दिन पहले सोचा कि अभी ये टाइम अगर हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं तो हम लोग इधर सब स्वच्छता करके ये मैसेज देंगे लोगों को कि यहाँ से जो बच्चे भी जाते हैं तो वो पढ़ सकते हैं कि पानी बचाओ, पानी ये करो, क्योंकि टीवी पे भी चालू रहता है कि ये सब लोग सब पढ़ते हैं पर इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं करता है। तो ये माध्यम एक है कि जो रमाबाई कॉलोनी में जो कोई रो-, लोग रह रहे हैं उनको ये दिन में एक बार ये अंडरग्राउंड ब्रिज यूज ही करना पड़ता है।
ये इधर से ही सब लोग जाते हैं, इधर से ही सब लोग आते हैं, तो ये कॉमन पाथ है और इसके माध्यम से हम लोग ने ये क्लीन भी कर लिया है, तो इसके वजह से किसी को कोई रोग नहीं हो सकता है। तो ये सबका एक आइडिया था और हम लोग ने इम्प्लीमेंट किया है। अभी इसमें सबसे ज़्यादा जो इशू था वो फाइनेंस का था, तो हमारे साथ तो यूथ सौ डेढ़ सौ है और उसमें से जो एक्टिव यूथ है वो पचास है। तो फाइनेंस कैसे करें? तो नॉर्मली क्या होता है कि पॉलिटिशियन के पास जाओ, चंदा इकट्ठा करो, ऐसा होता है। पर हम लोग बोले नहीं, हम लोग खुद से करेंगे। तो उसके लिए हम लोग के साथ कुछ स्टूडेंट है, काम पे जाने वाले लोग हैं, तो स्टूडेंट बोले कि हम लोग फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे सकते हैं और जो काम वाले हैं वो बोले थाउजेंड रुपीज़ दे सकते हैं। तो इतनी छोटी अमाउंट से हम लोगों ने इतना डेकोरे डेकोरेटिव काम किया है, जिसका खर्चा अभी आप देखेंगे तो चार पाँच लाख से कम नहीं होगा, पर हम लोगों ने ये बहुत ही कम अमाउंट में किया है। और मेरे ख्याल से ये एक मैसेज है, अंबेडकर जयंती है, शिवाजी महाराज का जयंती है, ये हम लोगों ने जो संयुक्त जयंती करने का जो प्रयास किया है, इसका ये आउटकम है, ये यूथ का हमारा सोच है और इसके आगे भी हम लोग ऐसे ही एक्टिविटी करने वाले हैं। तो देखते हैं कि आगे हमको कैसा सफलता मिलता है, पर ये एक हमारा एक प्रयास है कि हम डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का ये जो नया यूथ है, ये नए तरीके से ये ऐसा भी सेलिब्रेशन करेगा जयंती का।
कहीं ना कहीं माता रमाबाई अंबेडकर नगर यहाँ के जो युवा है, इन्होंने मिलकर एक पहल की शुरुआत की है। और मैं आपको बता दूं, ये जो भुआरी मार्ग है, इसके ऊपर से ठीक ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे है जो Mumbai से नासिक की तरफ जाता है और इसी हाईवे के नीचे ये भुआरी मार्ग है। आइए हमारे साथ कुछ और युवा है, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। आप बताइए, आप लोगों ने ये दृश्य बनाया है, लोगों को क्या फीडबैक मिल रहा है?
सर, पहला तो मैं जय भीम बोलना चाहूँगा। जो डॉक्टर महामानव डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इनका जो जयंती अपन एक सौ सत्ताईसवां जयंती सेलिब्रेशन कर रहे हैं, वो जयंती के अनुषंग में हम लोगों ने ऐसा सोचा कि जो रमाबाई में जो पब्लिक रहती है वो हमेशा आती समय जो एंट्रेंस होता है, कभी भी अपन घर में जाएंगे एंट्रेंस अच्छा होना चाहिए, ये सोच के अपन घर बनाते हैं। तो ये हमारा एक घर का एंट्रेंस है, तो ये हमारा एंट्रेंस अच्छा होना चाहिए, ये हमारा थिंकिंग है। क्योंकि कोई भी मेहमान आए हमारे घर पे तो ये अंडरग्राउंड से बाहर जाए कैसे, क्योंकि फीलिंग पहला जो इम्पैक्ट होता है, जो पहली दर्शा होता है, वो कैसा स्टार्टिंग में ही गंदा रहेगा तो बुरा लगता है। अभी आप बाहर से आ रहे हैं, first impression is last impression, ऐसा होता है। तो अंडरग्राउंड में आते समय नाक को कपड़ा लगा के सब जाते हैं, ये अंडरग्राउंड से बाहर कैसे जाए, ऐसा फीलिंग आता था। लेकिन अब भी वो सोच के हम लोग ने, युवा वर्ग ने हम लोगों ने तय किया कि नहीं, अपना रमाबाई का एंट्रेंस अच्छा होना चाहिए, इधर रुकना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं कि सब रुक रुक के जा रहे हैं, सेल्फियाज निकाल के जा रहे हैं। ये इसका हमारा मोटिव ये था कि हम लोग जो रमाबाई में जो दुर्गंधी और ये है वो साफ़ सफाई करना हमारा कर्तव्य है। हम लोग रोग राई और जो ये सब करने के पीछे जो हमारे मामा है, इनका नाम नितिन सर है, इन्होंने हम हमें बहुत मदद किया। वो एक्चुअली कॉन्ट्रैक्टर है बहुत बड़े, लेकिन उन्होंने हमारे डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जयंती के अवसर पे उन्होंने उनकी तरफ से ये सब निकाला है। ये हमारा थीम था, लेकिन सब सोच इनकी थी कि ऐसा ऐसा करना है। नितिन मामा करके इनको बोलते हैं हम लोग।
आइए नितिन जी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। नितिन जी क्या कहेंगे, इस तरह की जो पहल है आप लोगों ने किस तरह इसका विचार किया, क्या सोच के थीम लाई कि इस तरह बनाने पे युवाओं को काफ़ी सीख मिलेगी?
सर पहला तो मैं जय भीम बोलना चाहता हूँ, क्योंकि मैं इस, इस रमाबाई में रहता हूँ और मैं समाज का एक मेरा दायित्व है कि मुझे समाज के लिए कुछ देना है। तो मैंने ये सोचा है कि हर जयंती के लिए अपन चंदा देते हैं और कुछ अलग करते हैं। हम लोग पैसा कमा के तो बहुत कुछ बांट सकते हैं, बांट के खाने से फ़क्त खाली एक दिन का हो जाएगा, लेकिन ये अगर सुविचार ये मैसेज जाता है तो लोगों के दिमाग में उससे ये फ़ायदा होएगा कि समाज सुधरेगा, देश बढ़ेगा। तो मैंने यही सोचा था कि बच्चों लोग का ये डेयरिंग है, ये तो मैं धन्यवाद बोलता हूँ, इन लोग ने सोचा है कि क्योंकि इतना बड़ा अमाउंट इकट्ठा करना आसान नहीं है, लेकिन इन लोग ने सोचा कि हमें कुछ करना है, तो वही हिसाब से उन लोग ने मेरे पास प्रस्ताव लाया, तो उन लोग ने मेरे को बजट पूछा, तो मैं बोला ठीक है अपन मिल के करते। वो मिल के करने की वजह से आज इतना बड़ा वो ये, मतलब सब इतना सुंदर हुआ है। और मैं ये दिल से कहता हूँ कि ये हमने मतलब कुछ मेहरबानी नहीं किया है, ये हमारे ऊपर बाबा साहब का उपकार है, ये हमारा दायित्व है और हमें करना चाहिए। हर कोई अपने अपने हिसाब से बाबा साहब का उपकार।
तो बनाई गई है, दीवारों पे पेंटिंग बनाई गई है, छोटे-छोटे बच्चे, महिलाएं, बुजुर्ग, हर लोग हजारों की संख्या में इस बुआरी मार्ग का वापर करते हैं, यहीं से लोग आवागमन करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह ये दृश्य बनाई गई है, लोग इसकी प्रशंसा कर रहे हैं। युवाओं की जो पहल है कहीं ना कहीं प्रशंसा के लायक है। आपने देखा कि युवाओं ने किस तरह बुआरी मार्ग में एक पेंटिंग बनाई है जिससे लोग प्रशंसा कर रहे हैं। दूसरी एक तस्वीर मैं दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह युवाओं ने यहाँ पे एक ब्लड कैंप का, डोनेशन का कैंप रखा हुआ है। काफ़ी लोग इसमें शामिल हो रहे हैं, अपने ब्लड को डोनेट कर रहे हैं, क्योंकि किसी और के काम आ सके। जो मरीज होते हैं, जो अपाहिज होते हैं या कि कोई बीमारियों से जूझते हुए नजर आते हैं, उनके लिए ब्लड काम आ जाता है। युवाओं की जो ये पहल है काफ़ी प्रशंसा के लायक है। और हमारे साथ कुछ यहाँ के युवा है, आइए उनसे जान के जानकारी लेते हैं। उन्होंने जो मुहिम छेड़ रखी है, उनके साथ कितने लोग शामिल हैं इसमें, किस तरह ये लोग आयोजित करते हैं और किस फेडरेशन के माध्यम से करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपका नाम जानना चाहूँगा, क्या है?
मेरा नाम है अमित यशवंत चंद्र मोरे।
आप लोग किस फेडरेशन के माध्यम से ऑर्गेनाइज करते हैं?
माता रमाबाई अंबेडकर नगर यूथ फेडरेशन की ओर से ये प्रोग्राम रखा गया है। अ, तकरीबन एक साल होने आया है इस फेडरेशन को स्थापित करे हुए। तो इस माध्यम से हम लोगों ने जिन जिन महापुरुषों की जयंती आती है उस अवसर पे हम लोग एक ऐसा कुछ प्रोग्राम बनाते हैं जिससे लोगों में प्रबोधन हो जाए, जो कि समाज को कुछ उसकी देन बने। कुछ मतलब अ, ऐसा नहीं है कि अ, फेडरेशन की ओर से मतलब अ, महापुरुष की जयंती बनाते हैं तो सिर्फ कहा हमारे यहाँ पे अभी देखा जाएगा तो हर जगह देखेंगे आप कि बड़े-बड़े डीजे लगाते हैं, लाइटिंग लगाते हैं, और उसमें से कुछ जो महापुरुष की जो जयंती बनाई जाती है उसमें से कुछ संदेश नहीं जाता है कि आप जैसे देखेंगे तो डॉल्बी लगाने से और लाइटिंग लगाने से कुछ संदेश नहीं बनता है। तो हम लोग को ऐसा देना है कि अ, मतलब जैसे हम लोग ने बिहारी मार्ग आप देखे रहेंगे तो एक अभी एक हफ्ते पहले पहले आते रहते तो आपको उसकी कंडीशन दिखी देखने मिलती थी कि वो कैसी थी। तो वहाँ से हमारे जैसे प्रवेश द्वार है, हमारा जो मेन प्रवेश द्वार है, जैसे कि हमारे कॉलोनी का एंट्रेंस है वो, तो लोग जैसे आते थे तो मुंह में, अ, मुंह में और नाक में रुमाल लगा के आते थे। तो हम लोग को ऐसा फील होता था कि यार हमारे घर में कोई आता है तो हमारे पहले तो घर के बाहर आने के पहले मुंह में कोई रुमाल लगाए, हमें बहुत ये बात फील होती थी। तो इसके ऊपर फेडरेशन के सभी प्रमुख कार्यकारिणी या सदस्य ने हम लोग ने बैठ के इस चर्चा की कि ये ऐसा इसके ऊपर अपन फेडरेशन की ओर से जयंती महोत्सव आ रहा है तो अपन एक समाज के लिए कुछ तो देन बनती है हमारी, तो अपन क्या कर सकते हैं। तो हम लोगों ने ये दो से चार प्रोग्राम लगाए। जैसे कि आप देखेंगे तो बिहारी मार्ग में हम लोग ने एकदम अभूतपूर्व स्वच्छता की है, विद्युत रोशनाई कर दी है, उसमें एकदम लाइट्स नहीं थी, बिल्कुल भी लाइट्स नहीं थी, कोई बुजुर्ग आ जाएंगे तो गिर के पड़ते थे। यहाँ पे कोई मतलब जो हमारे कॉरपोरेटर रहेंगे, आमदार साहब रहेंगे, खाजा साहब, कोई भी इसके ऊपर ध्यान नहीं देता था। तो हम लोगों ने ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें देखने का भी प्रयास किया है कि उसके ऊपर हम लोग, हम लोग ध्यान दें खुद, कि हर एक चीज़ के ऊपर आमदार, खासदार और नगर सेवक के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब हम लोग की एक साथ वज्र मूड बन जाए तो हम लोग कुछ भी पा सकते हैं। तो इसी मुकाबले में हम लोगों ने ये सब प्रयास किया और हम लोग उसमें सफल हो गए बहुत अच्छी तरह से। अभी यहाँ पे आप देखेंगे तो राजेवाड़ी जो हमारा महानगर पालिका का जो रुग्णालय है, वहाँ की पूरी टीम आके चुकी है, जो कि मेडिकल कैंप भी चालू है और एक साइड में ब्लड डोनेशन कैंप भी चालू है। हमारे जो युवा है, जो कि मतलब उनकी जो वयोगट रहती है कि अठारह से बाद में हम लोग ब्लड डोनेट कर सकते हैं, तो हम लोग के यहाँ के युवा है जो सोलह सत्रह साल के, उन लोग की भी एक्साइटमेंट बहुत है कि हम लोग भी ब्लड देना चाहते हैं, पर कुछ मात्रा में कुछ ये रहते हैं उन लोग की कि ब्लड नहीं ले सकते कि उतना अंडर एज रहने के कारण। पर यहाँ का युवा बहुत ज़्यादा संख्या में आ रहा है, ब्लड डोनेट भी कर रहे हैं और हमारे यहाँ के बुजुर्ग लोग हैं जिनको ज़रूरतमंद है वो यहाँ का लाभ भी उठा रहे हैं आरोग्य चिकित्सा शिविर का भी।
कहीं ना कहीं मुंबई के घाटकोपर में माता रमाबाई कॉलोनी की जो युवा है, जिस तरह उन्होंने एक मुहिम छेड़ रखी है, कहीं ना कहीं ये प्रशंसा के लायक है। कैमरामैन आनंद गौड़ के साथ Raj Pandey, CEN NEWS Mumbai.